पद्म पुराण के अनुसार एक समय धरती पर वज्रनाश नामक राक्षस के अत्याचार के कारण ब्रह्मा जी ने उसका वध किया, लेकिन वध करते समय उनके हाथ से तीन जगहों पर कमल पुष्प गिरा, जिससे तीन झीलें बनी। इसी के बाद इस स्थान का नाम पुष्कर पड़ा। ब्रह्मा जी ने संसार की भलाई के लिए यहाँ एक यज्ञ का फैसला किया। यज्ञ के समय किसी कारणवश सावित्री जी नहीं पहुँच पाए तो ब्रह्मा जी ने गायत्री नाम की कन्या से विवाह कर यज्ञ संपन्न किया। लेकिन जब सावित्री जी आई तो कन्या को देखकर क्रोधित हो गई और ब्रह्मा जी को श्राप दिया कि देवता होने के बावजूद भी आपकी पूजा नहीं की जाएगी और इस धरती पर केवल पुष्कर में ही आपकी पूजा होगी। किसी ने अगर आपका मंदिर बनवाया तो उसका विनाश हो जाएगा। तभी से पूरे भारत में पुष्कर के अलावा ब्रह्मा जी का कहीं और कोई मंदिर नहीं है।